हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से बिकम Teacher पे। आई होप कि आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। क्या आपका भी सपना Teacher बनना है? तो यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स का सवाल भी था कि सर डीएलएड क्या है, इस पर एक वीडियो बनाइए। और अगर आप 2025 के लिए तैयारी करना चाहते हैं डीएलएड, तो इसके लिए मैं बात करूँगा कि आप सभी को कैसे क्या तैयारी करनी है, फी क्या रहने वाली है, सिलेबस क्या रहने वाला है, इसके एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, डीएलएड क्या रहेगा, डीएलएड होता क्या है, इसके बारे में संपूर्ण हम लोग बात करेंगे और आपको एक एक चीज़ को समझना भी है। तो अगर आप Teacher बनना चाहते हैं तो सबसे पहले एक कोर्स है, जो कोर्स की मैं बात कर रहा हूँ डीएलएड और बीएड दो कोर्सेज होते हैं, लेकिन फिलहाल यह वीडियो जो है, यह वीडियो डीएलएड के ऊपर है, ठीक है। तो सबसे पहले जैसा कि आप लोग को समझना है कि डीएलएड है क्या, तो देखिए डीएलएड की जहां तक मैं बात करूँ कि ये एक डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन है, यानी कि ट्वेल्थ के बाद ये हमें ये कोर्स करना होता है, ठीक है। दो साल की कोर्स रहती है, यानी दो साल की कोर्स रहती है, रहती है फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर, यानी कि पहले साल का एग्जाम होगा और फिर दूसरे साल का एग्जाम होगा, ठीक है। लेकिन डीएलएड करने के लिए आप सबसे पहले आपको एक एंट्रेंस एग्जाम देना होता है, फिर आपको गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज के माध्यम से आपको ये दो साल के कोर्स करना होता है। अब रही बात की आपको डीएलएड करने के बाद ये ट्वेल्थ बाद करना होता है, यानी कि ट्वेल्थ कंप्लीट होने के बाद आपको जब ये डीएलएड कंप्लीट कर लेंगे दो साल के बाद, तो आपको इसमें वन टू फाइव या सिक्स टू एट का Teacher आप इसमें बन सकते हैं, ठीक है। अब इसकी बात कर लेते हैं आगे चलकर कि आपको समझ में आएगा डीएलएड क्या है, कि ये ट्वेल्थ के बाद एक डिग्री है आपका, जिसमें आप शिक्षक बनने के लिए, यानी कि आप इसमें शिक्षक बन सकते हैं वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए दो साल की कोर्स रहती है। अब बात कर लेते हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, कौन-कौन इसको भर सकता है, यानी कौन-कौन कर सकते हैं। तो देखिए मैंने बताया आपको शुरू में कि ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप डीएलएड करना चाहते हैं तो डीएलएड कर लीजिएगा। आगे बात करेंगे कि डीएलएड करें या बीएड करें, अभी आगे ये भी मैं आप सभी को समझा दूंगा। अगर आप सिर्फ डीएलएड ही करना चाहते हैं तो ये आप सभी के लिए, देखिए ध्यान से, ट्वेल्थ पास होना चाहिए आप सभी को, और 2025 यानी एक एक दो हज़ार पच्चीस तक आप सभी का एज जो होना चाहिए, मिनिमम एज, यानी अगर हम बात करें कि मिनिमम एज जो है इसमें सत्रह साल है, ठीक है। तो आप एक एक दो हज़ार पच्चीस तक अगर सत्रह साल के हो चुके हैं और आपने ट्वेल्थ पास कर लिया है, ठीक है, या फिर अपियरिंग की अगर हम बात करते हैं कि इसमें अपियरिंग को भी मौका मिल जाएगा, ठीक है। तो अपियरिंग का मतलब ये हो कि आपने एग्जाम दे दिया है ट्वेल्थ का और अगर उस बीच में form आ जाती हो तो आप उस समय इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं कि इसके लिए जो क्राइटेरिया है कि जनरल और ओबीसी जितने भी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उन सभी को 50% मार्क्स रहना चाहिए। ट्वेल्थ में 50% आपका अगर मार्क्स रहेगा तो इजीली आप इसके लिए एलिजिबल हो गए। बाकी अगर हम बात करते हैं कि अदर कैंडिडेट जो है एससी और एसटी कैटेगरी के लिए 5% एज में, यानी कि इनके मार्क्स में रिलैक्सेशन है, 45% आपके मार्क्स में ट्वेल्थ में है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं इसके बारे में, एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, एग्जाम पैटर्न यानी कि किस तरीके से एग्जाम होते हैं, एंट्रेंस एग्जाम।
एकेडमिक पढ़ाई से रिलेटेड कैसे क्या रहता है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, ये एक ऑनलाइन एग्जाम होता है, सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। कैसा होता है? ऑनलाइन एग्जाम होता है, ठीक है, कई शिफ्ट में एग्जाम होते हैं। टेस्ट, इसका एंट्रेंस के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम जो होगा ये आपका टोटल क्वेश्चन 120 क्वेश्चन रहते हैं। कितना? 120 क्वेश्चन रहेगा और 120 अंक का ही रहेगा। 120 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 120 अंक का, यानी एक क्वेश्चन एक अंक का रहता है। अगर इसमें समय की बात करते हैं तो आपको टोटल ढाई घंटे मिल जाएंगे 120 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कि जो मीडियम रहता है क्वेश्चंस का, हिंदी और दो इंग्लिश दोनों मीडियम में आप सभी के यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि जो क्वेश्चंस लेवल रहते हैं वो क्वेश्चन लेवल कौन से स्टैंडर्ड के रहते हैं, तो देखिए जैसे मैं बात करूँ कि अगर ट्वेल्थ लेवल का है, ट्वेल्थ अगर हम बात करते हैं, ट्वेल्थ पास अगर आप करते हैं तो ट्वेल्थ पास का आपका क्वेश्चन नहीं पूछता है, ट्वेल्थ का क्वेश्चन नहीं पूछता है, ये इसका क्वेश्चन जो लेवल रहता है वो टेंथ क्लास लेवल रहते हैं। किस कौन सा? टेंथ क्लास का लेवल रहता है, ठीक है, क्वेश्चन लेवल। तो 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स, और इसकी तैयारी कैसे करनी है अभी आगे समझेंगे, लेकिन उससे पहले सिलेबस बात कर लेते हैं, क्या क्या क्वेश्चन इसमें आपको कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं। देखिए हिंदी हो, कोई स्टूडेंट्स अगर हिंदी लेना चाहते हैं, कोई दोनों में से एक, या तो हिंदी या तो उर्दू, तो हिंदी अगर हम बात करते हैं 25 क्वेश्चन, या अगर हिंदी आपने नहीं लिया है सिर्फ उर्दू लेना चाहते हैं तो उसके लिए 25 क्वेश्चन, ठीक है। तो 25 क्वेश्चन हिंदी या उर्दू। मैथमेटिक्स 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सबसे ज्यादा फैक्टर आपका यही दोनों सब्जेक्ट हो गया, 25-25 क्वेश्चन। साइंस की बात करते हैं तो 20 क्वेश्चन, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सोशल साइंस का क्वेश्चन जो है एसएसटी 20 क्वेश्चन, जिसको सामाजिक अध्ययन कहेंगे, ये विज्ञान है, ये गणित है, हिंदी उर्दू। और इंग्लिश के क्वेश्चन जो है 20 क्वेश्चन, रीजनिंग जो है ये 10 क्वेश्चन। पहले ये एग्जाम पैटर्न तो साढ़े चार सौ मार्क्स का होता था, लेकिन अब बदल गया है पिछले 2 साल से, ठीक है। तो हिंदी 25 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स 25 question, science 20 question, social science 20 question, English 20 question और रीजनिंग 10 क्वेश्चन। तो टोटल मिला के हो जाएंगे आपके 120 क्वेश्चन, 25 25 50 20 70, 70 20 90 30, 120 क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। सिलेबस यही है आपका पूरा पैटर्न, बहुत इजी, टेंथ लेवल का स्टैंडर्ड रहता है। मैंने आप सभी को बताया भी कि क्वेश्चन किस तरीके रहेंगे, क्वेश्चन लेवल टेंथ क्लास का रहता है, ठीक है, पूरा का पूरा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग की फी जो है, अगर आप एंट्रेंस पास कर लेते हैं, एंट्रेंस पास करने के बाद इसका फी क्या होगा, यानी कॉलेज में एडमिशन लेने वक्त आपको कितना पे करना होगा, कितना पैसा लगेगा। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज प्राप्त कर लेते हैं, एंट्रेंस देने के बाद अगर आपने गवर्नमेंट कॉलेज प्राप्त कर लिया तो आपको सिर्फ 25,000 देने होंगे और 25,000 में आपको यहाँ पे एडमिशन हो जाएगा। लेकिन अगर प्राइवेट कॉलेज से अगर आप करते हैं तो ये एक लाख, एक लाख बीस हजार से वेरी करता है, एक लाख पचास हजार भी जा सकता है, ठीक है, वेरिएशन है, ठीक। तो प्राइवेट कॉलेज का इतना एक लाख बीस हजार है और ये 1.5 लाख है, यानी यहाँ पे वेरिएबल है, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। गवर्नमेंट कॉलेज 25,000 में आप फी है इसका कर सकते हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं हम कि फॉर्म अप्लाई डेट जो रहती है, ये अगर डेट की अगर हम बात करते हैं तो ये डेट एक्सपेक्टेड रहेगी, यानी कि जैसा कि 2024 को ध्यान में रखते हुए मैं अब बात कर रहा हूँ कि 2025 में क्या एक्सपेक्टेड डेट जो है, फॉर्म अप्लाई डेट जो है 10 जनवरी से 25 जनवरी के बीच में होती है और एग्जाम डेट 6 मार्च से 12 मार्च। हालांकि ये डेट एक महीना इधर उधर आप कर सकते हैं, ठीक है। रिजल्ट डेट अगर आप बात करते हो तो अप्रैल में, और फॉर्म फी, जो फॉर्म फिलअप की अगर हम बात करते हैं कि उसका फी कितना लगता है कैटेगरी वाइज, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जनरल कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 960 रुपये लगती है, ठीक है, और एससी, एसटी और फिजिकल हैंडीकैप स्टूडेंट्स के लिए 760 रुपये लगते हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करते हैं तो इसमें मेन प्रमुख बातें क्या है कि जो फॉर्म फी की जो पैसे लगते हैं वो इतना लगते हैं कैटेगरी वाइज। और बात कर लेते हैं अब सबसे महत्वपूर्ण बातें जो है कि सर जो डीएलएड करे या बीएड करे, अगर हम बात करते हैं, देखिए डीएलएड स्टूडेंट्स कोई भी स्टूडेंट्स कर सकता है, चाहे वो आर्ट्स से हो, चाहे कॉमर्स से हो, चाहे वो साइंस वाले स्टूडेंट्स हो, वो डीएलएड आसानी से कर सकते हैं। लेकिन डीएलएड करे या बीएड करे ये कंफ्यूजन हो सकता है। तो देखिए किनको बीएड कर सकते हैं और कौन डीएलएड कर सकते हैं। तो डीएलएड तो आपको पता चल गया कि आपने 12th पास होना चाहिए, लेकिन अगर आप बीएससी मान लीजिए किए हैं या बीए किए हैं साथ साथ, या फिर आपने बीकॉम किया है, ठीक है, और अभी तक आपने ना डीएलएड किया है ना बीएड किया है, तो कौन फिर करना चाहिए? तो अब ये डिपेंड करता है आप पे कि अगर आप देखिए, अगर आप डीएलएड करेंगे, ठीक है, तो डीएलएड करेंगे तो आप 1 टू 5 का और 6 टू 8 का Teacher बनेंगे, ठीक है, 1 टू 5 और 6 टू 8 का Teacher बनेंगे। लेकिन अगर आप बीएड करेंगे तो बीएड के लिए सबसे पहले भाई आपको ग्रेजुएशन पास आउट रहना होगा, ठीक है, यानी अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तभी आप इसको फॉर्म भर सकते हैं। तो जो बच्चे अगर मान लीजिए 12th किए हैं और ग्रेजुएशन भी कर लिए हैं तो वो सोच रहे हैं कि डीएलएड करें या बीएड करें, तो अगर आप डीएलएड करते हैं तो 1 टू 5 और 6 टू 8 का Teacher बनेंगे। लेकिन अगर आप बीएड करते हैं तो 1 टू 5 का आप Teacher नहीं बनेंगे, केवल केवल 6 टू 8 और 9 टेंथ, ठीक है, 9 टेंथ का Teacher बनेंगे। इसके बाद आपको रास्ते खुल जाएंगे। बीएड अगर किए रहेंगे तो अगर आप पीजी किए रहेंगे तो आप 11 12 का भी कर सकते हैं, यानी Teacher आप बन सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है, ग्रेजुएशन के बाद। तो सिर्फ इसमें आपको आप पोस्ट डिग्री लेते जाइए और इसके बाद इसमें Teacher का यानी कि 11 12 तक 6 टू 8 9 10। लेकिन इसमें अगर हम बात करते हैं तो अगर आप 12th pass out हैं, ठीक है, तो आप 1 टू 5 का Teacher बनेंगे और 6 टू 8 का भी Teacher बन सकते हैं, ग्रेजुएशन का डिग्री अगर रहेगा तो, ठीक है।
तो यहाँ पे इसके लिए क्राइटेरिया ये नहीं है कि सिर्फ साइंस वाले बच्चे ही डीएलएड कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, चाहे वो आर्ट्स, साइंस या कॉमर्स जो भी हो ये कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे आप दोनों में से चूज कर लीजिए कि आपको इतन इसमें जाना है या फिर वन टू फाइव और सिक्स टू एट सिर्फ दो में ही जाना है। ये किन के लिए है? जो सिर्फ ट्वेल्थ किए हैं, तो वो मैं बात कर रहा हूँ कि अब वो तो उनको तो कोई सोचना ही नहीं है, वो चुपचाप डीएलएड करेंगे। लेकिन ये किन के लिए बातें हैं? ये उनके लिए है जिन्होंने ट्वेल्थ किया है और साथ-साथ ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया है, या इस साल मान लीजिए कि कंप्लीट होने वाला है, या 25 में मान लो कंप्लीट होने वाला है। तो कोशिश कीजिएगा कि एक समय में एक ही डिग्री हो। आप कभी भी, कई बच्चे ये भी सोचते हैं और सोचते हैं और पूछते भी हैं मेरे से कि सर क्या हम लोग डीएलएड में एडमिशन ले लेते हैं और डिस्टेंस से हम लोग ग्रेजुएशन कर लेते हैं कहीं और से। ऐसा नहीं है, क्योंकि एक समय पे आप दो डिग्री कभी भी नहीं ले सकते, कोई एक ही डिग्री का वैल्यू मान होगा। करने का तो कर लीजिएगा, लेकिन उसका मान एक ही डिग्री का हो, या तो आपका बीएससी का डिग्री रहेगा या तो आपका डीएलएड। हालाँकि ये पूरे के पूरे अगर हम बात करते हैं तो ऐसा नियम नहीं है, ये गलत है, आपको कोई कह भी रहा है तो आपको नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये रहा आपका डीएलएड और बीएड में कंफ्यूजन कि आप बीएड करें अगर करना चाहते हैं, ग्रेजुएशन पास है तो आपको इसमें Teacher के लिए एलिजिबल होंगे, और डीएलएड के हुए तो इसमें एलिजिबल होंगे। अब रही बात सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप तैयारी कैसे करें, कहाँ से करें, किस तरीके से करें। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि तैयारी करने के लिए सबसे पहले आप सभी को सही मन से Teacher बनने के लिए जो जो जितने भी चीजें सिलेबस है इसका पालन करना होगा, ठीक है। मैंने आप सभी को बताया भी था कि कौन सा क्वेश्चन कौन से सब्जेक्ट से कौन सा लेवल रहते हैं, टेंथ लेवल। तो तैयारी सबसे बेस्ट तैयारी करने के लिए आप बिकम Teacher अगर हम बात करते हैं तो ये जो आपका चैनल है, ठीक है, इस पे आप जुड़ सकते हैं, ठीक है, और यहाँ से अपनी तैयारी कर सकते हैं। तैयारी करने के लिए सबसे पहले आप सभी को सिलेबस का जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। सिलेबस आपको बिकम Teacher टेलीग्राम में डाला गया है, वहां पे देख लीजिएगा। सिलेबस के बाद ही आप सभी जो भी सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, या फिर जो हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, या फिर अगर हम बात करते हैं कि पेड बैच जुड़ के आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप 2025 के लिए उत्सव बैच यहाँ से प्राप्त करके ले सकते हैं। ये बैच अगर हम बात करते हैं तो एक बैच से एक अगस्त से शुरू हो चुकी है, ठीक है, जिसमें आपको live class, class PDF, all subject, unlimited watch इसमें आपको देखने के मिलेगा। मतलब आप जितनी चाहे उतनी मर्जी आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये हिंदी और चाहे इंग्लिश मीडियम कोई भी स्टूडेंट्स हो उनके लिए ये बैच है। चैप्टर वाइज एमसीक्यू कराया जाता है और सबसे बड़ी बात है कि एक सौ उनचास का इसमें आपको पीवाईक्यू मिल जाएगा। इसमें अगर हम बात करते हैं कि आपको जो भी कुछ जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे आप जानकारी ले सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हैं। क्योंकि इस चैनल पे अगर हम बात करते हैं कि आप देख सकते हैं कि 2024 में हमारे जितने भी रिजल्ट हुए हैं स्टूडेंट्स, ठीक है, सभी को गवर्नमेंट कॉलेज मिला हुआ है, वो चाहे पेड कोर्स के बच्चे हों। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पेड कोर्स वाले बच्चों को भी अगर हम बात करें कि कॉलेजेस मिला है, कुछ यूट्यूब स्टूडेंट्स को भी मिला हुआ है गवर्नमेंट कॉलेज। तो आप देख सकते हैं खुद ही ये सारे जितने स्टूडेंट्स हैं।
इन सभी को गवर्नमेंट कॉलेज प्राप्त हुआ है। ठीक है, अधिक जानकारी के लिए आप सभी को मैं बताना चाहता हूं कि आप टेलीग्राम बिकम Teacher जरूर ज्वाइन कर लीजिए और यहाँ से आप सभी बीएड, डीएलएड और इंटीग्रेटेड बीएड जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए यहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने मित्रों के साथ। मिलते हैं अनदर अपडेट में। Thank you so much, bye bye, take care.